किसा हाल पे है कि वह कंपनी से रिटायर हुए थे सर बनपूर आइडन एस्टिल फिक्टरी वहां से रिटायर होकर के अगर वो उस वक्ताम से रिटायर होकर के निकले ते कि अगर एक बुंद आकर जैसे पानी का होता है न सर पे डाल दे तो पैर होकर के निकल जाएगा इंसा जाने के लिए तैयार है क्योंकि एजेंट सिधा बोल दिया कि भाई हम लोग करते चले गए बहुत बड़ा बड़ा आदमी बैटा हुआ है भरम में डाल करके तुम लोगों करवाद दिया अगर उनके अंदर में जिस चीत का अगर पावर है जबान का वैलू है तब यह डिवेट में आ करके देने और दिलाने की बात करें दुर्गा पूजा में दे देंगे दिवाली में मिल जाएगा यह जुम्लावादी करना बन करें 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 कराईशा सहारा इंडिया को यह देश के साथ सहारा इंडिया खेल दिया एक नेपाली इंसान का जो इससो सहारा इंदर में उसका एकौन खुलवा पर्चंट में नागरित्ता दे दिया कि नेपाली से पैसा लिया किया है जब नेपाली जाता है अभी पर्चेंट में मेरे पास में है अपने मफाद के लिए सहारा इंडिया गरीबों को डुबाद दिया सकते हुआ कि सहारा के किसी भी आदमी की वरोसा नहीं कर सकते हो किसी आद का वरोसा नहीं कर सकते हो कोई भी बोले बातों के स्वर्दागर है कुछ आदमी सुनिये सुनिये बाइट आप कुछ आदमी 500 200 200 300 का वो रीशिट्ट खतम हो से अगर सहाराइंड़े मंदार होता गर में 2012 में सेवी का मसला हुआ था अगर निवेशक के हक में अगर सहारा एंडिया लगते तो उसमें डारेक्ट जो है ने इस्तिहार और एकभार में चाहते दे कि भाई हमारे साथ ये मसला आया और ये कंपणी का जो है ये दो लासंस रद हुआ जो सेवी चप्त कर रखा है आप सहारा एंडिया के अगर हमारी ने सार्हारा ही पहल्चा के देश के बहुत सक्चे और अच्चे भक्त है अर rumi का फकीर से भी फकीर इंसान हो तो उसका लर्का उसको आप दहन देगा दोनों लड़का में से कोई नहीं आया है, आशा धम किस काम का, आज देख लिजिए सर रखन टाता, उनको हम सेलूट करता है, पुरा वल्ड सेलूट करता है कि भारत से अच्छे वित्वान निकल गए, भारत को आज खलता है वेशो वेशो लोगों के लिए, वेशा वित्वा अब्यक्ति चाहिए भारत के अंदर में, इंदुस्तान में पुरा वल्ड सेलूट करता है रखन टाता को, नहीं लेकिन कमपनी ये कह रही है, कि देखिए हम बहुत ही, एक ऐसे इसमें हमारे खिलाफ पॉलिटिकल साधिश हो गई, हमारे खिलाफ लोग पढ़ गए, हमको ब आप लोगों ने अपने मन से निवेश किया है, तो उस समय में जब 2009 वहां के प्रण्चार्जिंग में कैसा होता है, आपको अपने पैसा का एजेंट खुद बन जाईए, तो उस पैसा के एजेंट को हम खुद दे, और 2012 में जब कनवर्जन हुआ, तो सर उस समय में हम सहुदी के अंदर में थे, अब रॉड में थे, आट अफ इंडिया, उसके एजेंट हम थे, फिर कैसे कनवर्जन हो गया सर वेगर एजेंट के मात्यम से, क्योंकि मेरे फादर तो है, सुसा रुखने पर है लीकिया आदमी नहीं थे, नौ आपको जानते नहीं पर बैठा ले, जो चार आदमी को एजेंट को भी बैठा ले, एजेंट जो है विचारा गरीब, वो आ करके हाथ पर जोरने लगा, हम जाते हैं तुम्हारे खिलाफ हम केस करते हैं, हाथ पर जोरने लगा, उस समय में जो बातों से चलती है, सारा ही कैसे कपनी है? जो इन सब्स कागलों से नहीज चलती है, कोई भी चीजों के लिए बात हो जाता है, कोई बोनो जाता है मैं को भी को दॉनको को और्क झांडिकट मुशकील नहीं है लें दोड़ उस foreign कि में अपने प्रेटीन हम को आप अपने प्रोपर्टी का पेपर दिजिए हम कंवर्जन करते हैं जिस दिन करते हैं पूरे सहारा का जो आरे मेरा वो सबका यही हाल है सिर्फ एक जगा करी है पूरे सहारा की बात कर रहे हैं कि अप्साइब हाँ मिल्हों को अवर्या प्ली कके ऐाै त्मपणी का हाल खराब है कमपणीए हाल से बैहाल बना हुआ है और आर्म का जो है औरम प्रमोशन पर Kung Sao की आज वही आर्म लाइशन से उटकिते चने गuli जब इनका का वालिखिकेस्टें दस्वा पास से आरम बनने के लिए जो अन्पॉलिक्स करब बना जाएगा अचके ज़ुट में और सिर्फ पैसा करब करके लाईए आरम बन जाईए तो इससे बड़ा बिड़ा बना इतने बड़े कंपनी में क्या हो सकता है आप बता दे कि पैसा कलेट करिए ब्रिजभर में में रहें पर नहीं कुछ पता नहीं है किसी चीज का कोई जानकारी नहीं है इस से बड़े बिड़ा मारा इस कंपणी में और क्या हो सकता है तो वैसा कलट कर रहे हैं और आपको चाहिए तो हम आपको एमिगरेशन जो होता है इंडिया से बाहर नहीं निकल सकते हैं किसी चीज को कुछ टेक्निकली नहीं पता है यकिन मानिए सिर्फ पैसा क्लेट करिए और अब जब यह प्रवर्टी है तो आप सोच देजिए कि साहरा का मंत्र सुरू से कहा है जब इस सकता के अक्टिविटी है तो अच्छा पतिजा भाई बेटा अगर मेनेजमेंट में होता है जब मैनेजमेंट का मतलब ही इनको पता नहीं कि मैनेजमेंट क्या होता है कल को हम भी रहेंगे हमको कुछ पता नहीं हिस्सा बन जाएंगे तो कंपनी कहा जाए काम कर रहे हैं यह भी भारत सरकार की कंपनी है टीसी आई एल जानते हो यह सर आप आज देखेंगे जानते हैं जो नहीं कोन ऐसा जगा नहीं है जो काम कर रही है यह तो बातों का सवरदा अगार सारा काम का नहीं है हर काम इक और इस लोग मुह से करता है देखे चोद्री जी जिस काम के लिए मानली जी रखा गया है विक्ति को उसका काम है पैसे का कलेक्शन करना तो पहले पैसे के कलेक्शन में वो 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 वा